Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video में जानेंगे tet के बारे में। tet क्या है, tet tet क्या है, इससे जुड़ी हुई हम सारी जानकारी आज इस video में जानेंगे। सबसे पहले हम पॉइंट्स देख लेते हैं किस किस पॉइंट पर हम इस video में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम जानेंगे what is TET, TET है क्या, एलिजिबिलिटी, tet के लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए या tet किसको करना चाहिए। थर्ड यहाँ पर आएगा age limit, age limit क्या रहती है tet एग्जाम क्लियर करने के लिए, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, exam pattern क्या है एंड सिलेबस क्या रहेगा। ये सारी जानकारी, ये सारे पॉइंट्स हम इस video में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम tet के बारे में जान लेते हैं कि tet है क्या। तो tet टी ई टी, इसका जो फुल फॉर्म होता है वो है teacher eligibility test. Hindi में हम कहते हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा। मीन्स अगर आप teacher बनना चाहते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में आप teacher बनना चाहते हैं, तब आपको tet एग्ज़ाम क्लियर करना होता है, tet एग्ज़ाम आपको देना होता है, तभी आप गवर्नमेंट स्कूल में teacher बनते हैं। और ये जो आप teacher बनते हैं उसके लिए आपका क्लास फर्स्ट से लेकर के एट्थ तक का रहता है। आप क्लास फर्स्ट से एट्थ तक के अगर किसी भी गवर्नमेंट स्कूल में teacher बनना चाहते हैं तब आप tet एग्ज़ाम क्लियर करना होता है, तभी आप ये जो गवर्नमेंट स्कूल है उनके लिए आप आवेदन कर सकते हैं वैकेंसीज आने पर। अब ये जो tet रहते हैं ये टू टाइप्स के एग्ज़ाम रहते हैं। एक तो सी tet रहता है और एक tet रहता है एस tet, जो स्टेट लेवल का रहता है, अलग अलग स्टेट वाइज निकलता है। अगर आप tet एग्ज़ाम देते हैं स्टेट लेवल का, तो जिस स्टेट से आप क्लियर करते हैं उसी स्टेट में जब गवर्नमेंट स्कूल में वैकेंसीज आती हैं तब आप वहाँ पर आवेदन करते हैं। लेकिन अगर आप सी tet क्लियर करते हैं तो ये सेंट्रल लेवल का रहता है और नेशनल लेवल पर आपको कहीं भी वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट स्कूल में, वहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। सो, हम जानेंगे tet के बारे में। मीन्स जो स्टेट लेवल का रहता है, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं या जहां से भी आप ये tet एग्जाम क्लियर कर लेते हैं वहां के गवर्नमेंट स्कूल के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं, वैकेंसीज आने पर आवेदन कर सकते हैं। अब हम जानते हैं tet के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। तो अगर आप tet एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं या देना चाहते हैं तो इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है आपका ट्वेल्थ पास, मिनिमम पैंतालीस या पचास परसेंट, ये कैटेगरीज वाइज डिपेंड रहता है, थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे दिया जाता है परसेंटेज में। सो आपका ट्वेल्थ पास प्लस आपने बीएड किया हुआ होना चाहिए, या फिर आप ग्रेजुएशन है आप उसके साथ में आपका बीएड होना चाहिए। मींस आप ट्वेल्थ के बेस पर अगर आप क्लास फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ तक के लिए आवेदन करते हैं तो वहाँ पर आप ट्वेल्थ पास और बीएड रहता है। अगर आप एट्थ क्लास तक का करते हैं तो आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन होता है और बीएड आपका होना चाहिए। और अगर आपने बीएड कोर्स नहीं किया है, इसकी जगह आपने कोई डिप्लोमा कोर्स किया हुआ है जैसे कि डीएड या डीएलएड, तब भी आप एलिजिबल रहते हैं, tet एग्ज़ाम दे सकते हैं।
अगर आपके ये कोर्स कंप्लीट हो जाते हैं तब भी आप एलिजिबल हैं, या आप इसके लास्ट ईयर कर रहे होते हैं तब भी आप ये जो tet का एग्ज़ाम है वो आप देने के लिए एलिजिबल रहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, एग्ज़ाम दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो new education policy आई है उसमें कुछ बीएड को लेकर के चेंजिंग की गई है और tet को लेकर के भी की गई है, जो मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूँगी। बीएड यहाँ पर फोर ईयर्स तक का कर दिया गया है, after twelfth four, after graduation two and post graduation के बाद आपका रहेगा एक साल का। तो अभी आपका डिप्लोमा का रहेगा, लेकिन आगे चल के टू थाउजेंड थर्टी तक ये लागू होने के चांसेस हैं। सो वहाँ तक आपका जब आप करेंगे तो वहाँ पर आपका जो बीएड रहेगा उसके बेस पर आप यहाँ पर tet एग्ज़ाम दे सकेंगे। और ज़्यादा जानकारी के लिए मैंने इस पर वीडियो अपलोड किया हुआ है बीएड कोर्स पर, जो new education policy के अकॉर्डिंग क्या चेंजिंग आई है। सो अगर आपने वीडियो विजिट नहीं किया है, वीडियो चेक कर लीजिएगा, आई बटन पर मैं उसका लिंक आपको दे दूंगी। अब हम बात करते हैं एज लिमिट की। तो यहाँ पर अगर आप tet एग्जाम देते हैं तो minimum eighteen and maximum thirty five year age limit रखी है। ये जनरल कैटेगरीज के लिए है, जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको रिलैक्सेशन मिल जाता है फोर्टी टू फोर्टी फोर्टी से लेकर के फोर्टी टू या फोर्टी फाइव तक का कैटेगरीज वाइज रहता है। आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंगली आपको रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाता है। ओके, अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर की। tet एग्ज़ाम का जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहता है वो क्या रहता है, किस तरह से आपका कितने स्टेप में सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पर आपका थ्री स्टेप रहेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर के, paper one, paper two and interview. ये जो paper one and paper two है ये अभी तक करते आ रहे थे, लेकिन अब इसमें new education policy के अकॉर्डिंग इंटरव्यू भी ऐड कर दिया गया है। सो, जब से ये new education policy लागू होती है तो इसमें इंटरव्यू भी रखा जाएगा और आपका इंटरव्यू भी लिया जाएगा। Paper one and paper two पहले होते थे, इंटरव्यू नहीं था, लेकिन अब से आपका इंटरव्यू भी होगा new education policy के अकॉर्डिंगली। एंड ये जो इंटरव्यू होगा वो आपकी लोकल लैंग्वेज में होगा। ये जो इंटरव्यू है वो लिया जा रहा है, ये इसीलिए लिया जा रहा है, लोकल लैंग्वेज में लिया जाएगा, जिससे ये चेक किया जाए कि आप वहाँ की जिस भी स्कूल में आप पढ़ाते हैं वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उस क्षेत्र की, उसमें आप बच्चों को कितने अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब आपके जो दो पेपर रहते हैं, paper one and paper two, तो पेपर वन जो रहता है वो क्लास वन से लेकर के फिफ्थ तक के लिए होता है। अगर आप क्लास वन से लेकर के फिफ्थ तक का आप teacher बनना चाहते हैं तब आप ये पेपर देते हैं। और पेपर जो सेकंड रहेगा वो आपका रहेगा सिक्स से लेकर के एट्थ क्लास तक का। सो, अगर आप एट्थ क्लास तक का teacher बनना चाहते हैं, सिक्स से लेकर के एट्थ क्लास के बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो आप पेपर सेकंड देंगे। और अगर आप फिफ्थ तक के बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, आप teacher बनना चाहते हैं तो आप पेपर फर्स्ट देंगे। लेकिन अगर आप फर्स्ट से लेकर के एट्थ तक के बच्चों को ही पढ़ाना चाहते हैं तब आप दोनों पेपर भी दे सकते हैं। ओके, सो ये आपका है सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह से होगा new education policy के अकॉर्डिंग आपका थ्री स्टेप में ये सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा।
अब नेक्स्ट हम जानेंगे इसमें कि exam pattern क्या रहता है। सिलेक्शन प्रोसीजर हमने देखा, अब हम exam pattern देखेंगे या सिलेबस किस तरह से रहता है। तो आपका पेपर वन का जो पेपर फर्स्ट रहता है उसका जो आपका exam pattern रहेगा उसमें आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी से आएंगे आपके थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स का, एक क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा यहाँ पर। एंड सेकंड रहेगा आपका language first and language second यहाँ पर रहते हैं, इसमें आपका रहेगा थर्टी थर्टी क्वेश्चन के रहेंगे, थर्टी थर्टी मार्क्स के। एंड एनवायरमेंटल स्टडीज़ इसके भी थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के रहेंगे। एंड मैथमेटिक्स, ये पेपर फर्स्ट का है, मैथमेटिक्स में आपके thirty question thirty marks means total आपका वन फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे वन फिफ्टी मार्क्स के। ओके, ये आपका पेपर फर्स्ट रहेगा जो आप वन से लेकर के फर्स्ट क्लास से लेकर के फिफ्थ फिफ्थ क्लास तक के बच्चों के लिए पढ़ाना आप चाहते हैं तब आपका ये exam pattern रहेगा। अब देखते हैं हम सेकंड पेपर। आपका जो सेकंड पेपर रहेगा मीन्स आप क्लास सिक्स से लेकर के एट तक के लिए अगर आप जो पेपर देते हैं तो उसके लिए आपका exam pattern क्या रहता है। तो यहाँ भी लगभग सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत चेंजिंग रहती है। यहाँ पर भी जो सब्जेक्ट्स रहेंगे वो child development and pedagogy C D P से आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के। लैंग्वेज फर्स्ट एंड सेकंड में भी सेम रहेगा, लेकिन आपका यहाँ पर सोशल साइंस, साइंस या मैथमेटिक्स में आपका जो भी रहता है उसमें आपका सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स के रहते हैं। इस तरह से टोटल आपका वही आता है one fifty question one fifty marks के। ओके, सो ये है exam pattern and syllabus paper first and paper second का। अब आप पेपर फर्स्ट देते हैं या आप पेपर सेकंड देते हैं या आप दोनों ही पेपर देते हैं, आपका सिलेबस लगभग दोनों पेपर का सेम रहता है, थोड़ा बहुत चेंजिंग रहता है सब्जेक्ट्स में लास्ट में। ओके, सो ये इस तरह से आपको तैयारी करनी होगी, इन इन टॉपिक्स पर या सब्जेक्ट पर आपको तैयारी करनी होती है। अब यहाँ पर मैं जैसे ही आप tet क्लियर कर लेते हैं तो आप एलिजिबल रहते हैं गवर्नमेंट स्कूल में जब वैकेंसीज आती हैं teacher की, तो आपने जो भी पेपर दिया है tet का उसी बेस पर आप वहाँ पर जो वैकेंसीज निकलती हैं वन टू फिफ्थ की या सिक्स टू एट्थ क्लास के लिए, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये जानकारी थी tet एग्ज़ाम से रिलेटेड। इसके लिए eligibility क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, exam pattern क्या है, ये सारी जानकारी मैंने आपको इस video में दी। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँगी। Thank you.